नमस्कार, मैं हूँ सुप्रिया सिंह, आप देख रहे हैं द भारत खबर। शुरुआत करें उससे पहले आपसे एक जरूरी अपील है। अगर आपने द भारत खबर Channel को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो नीचे दिया गया SUBSCRIBE का बटन दबाएं और साथ ही खबरों की अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें।
जो आपको ऊपर में दिख रहा है ये ग्रीन शेड लास्ट में, वो Ranikhera बस स्टैंड है और ये Mundka विधानसभा क्षेत्र में पड़ता है। और इस इलाके का मैं आपको अगर हाल दिखाऊं तो देखो, इतना विकराल है कि आप कह नहीं सकते। लगता है कश्मीर में है हम और डल झील हमारे घर के आसपास में है। देखिए आप, और ये घरों का हाल देखिए, बच्चों को देखिए कैसे एक पार से दूसरी पार जाना पड़ रहा है। Ranikhera है ये, Mundka विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत आता है।
Delhi के Mundka विधानसभा क्षेत्र के हालातों का ये वीडियो देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस जलभराव के चलते लोग किन हालातों में रहने को मजबूर हैं, लेकिन सरकार और प्रशासन है कि इनकी सुध लेने को तैयार नहीं है। अपनी समस्या को लेकर जब सब्र का बांध टूट गया तो स्थानीय लोगों ने Mundka Ranikhera रोड पर ट्रैफिक जाम कर प्रदर्शन भी किया ताकि सरकार जागे और संबंधित एजेंसियां इस मामले को गंभीरता से लेते हुए इस समस्या से लोगों को छुटकारा दिलाए। लेकिन अभी तक जलभराव की समस्या ज्यों की त्यों बनी हुई है और लोग इन्हीं हालातों में रहने को मजबूर है। प्रदर्शन कर रहे स्थानीय लोगों ने मुख्यमंत्री अरविंद kejriwal से इस मामले में तुरंत कदम उठाने की मांग की है। आप देख रहे हैं द भारत खबर। अगर आपको हमारी दी गई जानकारी पसंद आई तो वीडियो पर लाइक और कमेंट कीजिए, वीडियो को शेयर भी कीजिए। नमस्कार।